नमस्कार दोस्तों, Garima IAS YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग वैश्वीकरण के बारे में जानेंगे, जिसे एक और नाम भूमंडलीकरण के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजी में इसे हम लोग globalization के नाम से जानते हैं। आइए हम आपको बताते हैं इस वीडियो में कि इस वीडियो में किन किन पहलुओं पर चर्चा करने वाले हैं और अच्छे तरीके से समझने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे वैश्वीकरण और भूमंडलीकरण के बारे में। इसके तहत सबसे पहले इसके परिभाषा को देखेंगे, यानी इसके डिफिनीशन को कि आखिर में वैश्वीकरण कहते किसे हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे वैश्वीकरण के प्रभाव क्या रहे और वैश्वीकरण के जुड़े कारण कौन कौन से रहे, यानी वे कौन से कारण रहे जिसके कारण वैश्वीकरण की आवश्यकता पड़ी। तो चलिए सारी चीज़ों पर अच्छे तरीके से पकड़ बनाते हुए अच्छे तरीके से समझते हैं। सबसे पहले हम लोग परिभाषा को देखते हैं कि वैश्वीकरण कहते किसे हैं। तो किसी भी देश का विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जुड़ जाना ही वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण कहलाता है या कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, भारत में सन 1990 के बाद 1990 के भारत के बाद भारत की इकोनॉमी को खोल दिया गया, भारत की अर्थव्यवस्था को खोल दिया गया और विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ इसको जोड़ दिया गया। यानी अब विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था जुड़ा हुआ था। इसका मतलब भारतीय माल विदेशों में बेचे जा सकेंगे और विदेशों के माल जो भी बने होंगे वे भारत में ला करके बेचा जा सकेगा। इसके पहले आज़ादी के बाद ऐसा नहीं था। आज़ादी के बाद इकोनॉमी भारत की बंद कर दी गई थी, यानी बंद अर्थव्यवस्था था। तो आपको ये चीज़ें समझ में आया होगा कि परिभाषा क्या है। आइए कि प्रभाव क्या रहा वैश्वीकरण का, तो इसे देख लेते हैं। तो दो संस्कृतियों का मेल जोल रहा। संस्कृति क्या होता है? तो संस्कृति का मतलब खान पान, पहनावा, भाषा, बोली, वहाँ के कल्चर, ट्रेडिशन, मान्यताएं, वो ये सारी चीज़ें आती हैं आपको संस्कृति के अंतर्गत। तो जब वैश्वीकरण हुआ तो एक देश से दूसरे देश के लोग दूसरे देश में काम के लिए गए, मालों के बिक्री के लिए गए, तो वहाँ के भाषा को ले गए, वहाँ के पहनावा को ले गए, वहाँ के खान पान को ले गए, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर ट्रेवल हो गई। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिला, इसकी इफेक्ट देखने को ये मिला। अब आइए देख लेते हैं कि इसके कारण कौन कौन से रहे जिसके कारण वैश्वीकरण को लाना पड़ा। तो वैश्वीकरण से पूर्व फ्रेंड्स संरक्षणवाद आया। आप आप सभी को पता होगा कि उपनिवेश काफ़ी इंग्लैंड बनाए हुए था। तो उपनिवेशवाद जब खत्म हुआ तो उसके बाद संरक्षणवाद को बढ़ावा दिया जाने लगा। सारे देश को संरक्षणवाद दिया जाने लगा कि जो भी देश का शोषण हुआ है, आर्थिक रूप से जो उपनिवेश बना करके शोषण किए हुए हैं, उनको बंद अर्थव्यवस्था किया जाए, यानी उनको बंद किया जाए। सभी लोग संरक्षणवाद की ओर झुकाव करने लगे, लेकिन कुछ ही दिनों बाद यह देख, देखा जाने लगा कि इससे अर्थव्यवस्था की स्थिति जो थी बुरी होने लगी, चरमराने लगी। तो इसीलिए फिर से अर्थव्यवस्था को खोला गया, यानी उपनिवेशवाद के बाद बंद किया गया। कुछ समय बाद ज़रूरत महसूस होने लगी कि इकोनॉमी को खोला जाए, तो फिर से इकोनॉमी को खोला गया कि विश्व की अर्थव्यवस्थाएं जुड़े। तो कारण क्या था? तो संरक्षणवाद के विरोध। तो संरक्षणवाद के चलते फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा संरक्षणवाद के के विरोध में इसको खोला गया। संरक्षणवाद के चलते क्या हुआ कि लो कैटेगरी के सामान बनने लगे थे। एक एक ही देश में जो सामान बनता था वो काफ़ी महंगी होती थी और कंपटीशन नहीं होने के चलते लोगों को वो वही सामान खरीदना पड़ता था और महंगी सामान खरीदना पड़ता था। तो ये कारण आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वस्तुओं को प्रतिस्पर्धी प्रतिस्पर्धी और गुण में वृद्धि, ये दो चीज़ें देखने को मिल रही थी। ये तो वस्तु में प्रतिस्पर्धा होगा, जितना कंपटीशन होगा उतना ही सस्ती होंगी। आके मतलब कि ध्यान में रख के जितने भी उपभोक्ता हैं उनको ध्यान में रख के फ़ायदा होगा। और गुण में वृद्धि, जो भी वस्तुएं बनाई जाएंगी वो गुण, गुण गुणात्मक वृद्धि उनमें देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आशा करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ में आया होगा। कौन कौन सी चीज़ें, तो वैश्वीकरण और भूमंडलीकरण, उसके बाद इसकी परिभाषा, उसके प्रभाव, इसके कारण, ये तीन चीज़ें आपको समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक जरूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।